Hello my dear students, आज मैं आपको thermodynamics का एक बहुत ही प्यारा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक कराऊंगा जिसे बोलते हैं हम work done reversible process पे, साथ में आइसोथर्मली रिएक्शन में। क्लियर? जैसे कि आपको पता है, इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको work done irreversible process numerical के साथ डेरिवेशन और जो भी डायग्राम था वो बना के करा दिया था। क्लियर? अगर आपको देखना हो तो इससे पहले इसकी प्लेलिस्ट चेक कर लेना बेटा, तो प्लेलिस्ट में आपको सब कुछ मिल जाएगा। क्लियर है? ओके, तो आज हम करेंगे thermodynamics का वर्क डन रिवर्सिबली process पे, और ये एक ऐसी कंडीशन पे होगा जहां पे टेम्परेचर की फ्लक्चुएशन नहीं होगी। टेम्परेचर की फ्लक्चुएशन नहीं होगी, it means कि यहां पे आइसोथर्मल प्रोसेस काम करेगा। Isothermal process. Clear? अच्छा, आपको बेसिकली इसके अंदर ना डेरिवेशन करनी है बेटा वर्क डन के लिए reversible process में। तो सबसे पहले आपको ना एक इक्वेशन पहले पढ़नी पड़ेगी जो कि आपके एनसीईआरटी के अंदर कटवा दी गई है। जो आपका चैप्टर 5 था पहले स्टेट्स ऑफ मैटर, उसके अंदर ना इक्वेशन थी आइडियल गैस इक्वेशन, ठीक है, आइडियल गैस इक्वेशन, और उसके अंदर था आपका Boyle's law, ideal gas equation और बॉयल्स लॉ। तो इन दोनों पे ये चीजें चल रही थी, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, और स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम यही देख लेते हैं बेटा, आइडियल गैस इक्वेशन और बॉयल्स लॉ होते क्या है। <clears throat> ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, बॉयल्स लॉ को थोड़ा पढ़ा दूंगा क्योंकि वो काम है, और डायरेक्ट फॉर्म लिख दूंगा आइडियल गैस इक्वेशन का। ठीक है, तो आइडियल गैस इक्वेशन जो है आपका, ऐसे कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं, ideal gas equation, ideal gas equation आपका होता है PV is equal to nRT, जिसमें PV, P जो होता है वो प्रेशर होता है बेटा, P is a pressure यहाँ पे, ठीक है। V जो होता है वो वॉल्यूम होता है, क्या होता है, वॉल्यूम, ठीक है। N जो है उसे बोलते हैं नंबर ऑफ मोल्स, और नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला सबको पता है, given mass upon molar mass. यहाँ पे जो आपका R है, R होता है universal gas constant, universal gas constant, universal gas constant. और यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की इस चैप्टर के अंदर जो आपको यूनिट यूज करनी है वो मैं लिख देता हूं डायरेक्ट बेटा, उसे यूज करनी है 8.314 joule kelvin inverse mole inverse, ठीक है। ये यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है R।
और यहाँ पे आपको सबको पता है टेम्परेचर होता है T, T is a temperature. PV is equal to nRT, PV is equal to nRT, PV is equal to nRT आपका आइडियल गैस इक्वेशन होता है। अब इसके अंदर देख लेते हैं भाई पहले बॉयल्स लॉ, ठीक है। बॉयल्स लॉ इसके अंदर इंप्लीमेंट हो रखा है। बेसिकली जो आपका आइडियल गैस इक्वेशन है वो चार इक्वेशंस को मिलकर बनता है, ठीक है। किसी किसी बुक के अंदर तीन इक्वेशन कही जाती है, किसी किसी चार के अंदर, ठीक है। तो चारों की चारों इंप्लीमेंट हो जाती है। पहला होता है बॉयल्स लॉ, दूसरा होता है चार्ल्स लॉ, फिर होता है आपका Gay-Lussac's and last is Avogadro. इन चारों को यूज करके आपका आइडियल गैस इक्वेशन बनती है, जो कि PV is equal to nRT है, जो कि आपका लिख दिया गया है। एक कांस्टेंट है, उसको याद रखिएगा हमेशा बेटा, जो मैंने आपको बता दिया 8.314, ठीक है। बॉयल्स लॉ ध्यान दीजिएगा, बॉयल्स लॉ होता क्या है? बॉयल्स लॉ कहता है कि भाई सपोज मैं कहता हूं कि भाई मेरे पास ना एक कंटेनर है और कंटेनर में इतना पानी भरा हुआ है, इतना पानी, पानी नहीं लेते, सबसे ज़्यादा जो कंप्रेसिबल है वो होती है गैस, तो मैं गैस कह देता हूं भाई, ठीक है। और इसका जो वॉल्यूम अभी है वो कह देता हूं, मान लेता हूं कि ये 10 लीटर है, मान लेता हूं, ठीक है। और ऊपर से प्रेशर एक्ट कर रहा है, अभी जो नेचुरल प्रेशर एक्ट करता है वो होता है आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो 1 ATM है, 1 ATM कह देता हूं, चलिए 1 ATM है, ठीक है, ओके। अब मैंने प्रेशर बढ़ा दिया, 1 ATM तो लग ही रहा था, मैं अपनी साइड से एक्सटर्नल प्रेशर यूज कर रहा हूं 4 ATM और यूज, तो टोटल कितना हो गया भाई, 5 ATM हो गया। कितना प्रेशर हो गया, 5 ATM। तो एक ATM पे इसका वॉल्यूम था 10 लीटर, जैसे ही इसका प्रेशर मैंने बढ़ाया, एक से कितना हो गया आप टोटल 5 एक्ट करने लगा, 4 मैंने अपनी साइड से लगाया बेटा, ठीक है। तो आप समझ गए कि जो गैस है वो बहुत ज्यादा कंप्रेसिबल होती है, इसका मतलब इसके मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, कंप्रेस होके, इसके मॉलिक्यूल जो होंगे वो बेटा जी कंप्रेस हो जाएंगे, वो क्या हो जाएंगे, कंप्रेस, कंप्रेस होके ये आपके, सपोज मैं कहता हूं, ये सपोज क्या है कि कोई कैलकुलेटेड वैल्यू नहीं है बेटा, ये 10 से आपके हो गए 5 लीटर सपोज कहता हूं, ठीक है। इसका मतलब ये समझे आप कि गैस के अंदर प्रेशर बढ़ने से वॉल्यूम घट जाता है, तो यही कहता है आपका बॉयल्स लॉ। और इस जगह पे टेम्परेचर याद रखिएगा, टेम्परेचर हमेशा क्या रहता है पूरे बॉयल्स लॉ में कांस्टेंट, क्या रहता है, कांस्टेंट। तो ये कहता है कि pressure of a gas is inversely proportional to the volume of a gas, volume of a gas, ठीक है। और टेम्परेचर वहां पे क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो P 1/V और कांस्टेंट लगा देते हैं, P is equal to K upon V। यहाँ देखिए बेटा PV is equal to K, clear है। तो ये हो जाता है P1 V1 is equal to P2 V2, ठीक है। इसको याद रखिएगा, जो बॉयल्स में बना अभी आपका P1 V1 is equal to P2 V2। अगर कोई भी मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन किसी कांस्टेंट के इक्वल होते हैं तो वो सीरीज फॉर्म कर सकता है, P1 V1 is equal to P2 V2, या आगे भी हो सकता है, Is equal to P3 V3, P4 V4 is equal to N तक जा सकता है, PN VN तक, ठीक है बेटा। तो हमें दो ही यूज करने हैं, याद रखिएगा इसको, ठीक है। P1 V1 is equal to P2 V2। मैं अभी इसकी डेरिवेशन में जब वर्क डन की डेरिवेशन कराऊंगा reversible process पे तो इसको यूज करूंगा लास्ट में, बिल्कुल इसको याद रखिएगा। क्लियर बेटा। अच्छा, इसका ग्राफ देखिए हम, ये आपको पता ही इनवर्सली है, तो जो ग्राफ होगा बेटा इसका, ये P है, ये V है, तो आप ये समझ रहे हैं इसका ग्राफ ऐसे होगा, ठीक है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल ग्राफ ऐसे होता है। क्लियर बेटा। अच्छा, <clears throat> आप देखते हैं आगे, इसको नोट कर लीजिए बेटा जी, पहले ये यूज करना पड़ेगा, इसलिए मैंने लिखवा दी इनिशियली आपको, इसलिए बेटा क्योंकि आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा नहीं होगा बहुत, अगर आप दूसरे बोर्ड के हैं तो आप लोगों ने पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा मुझे पता नहीं, लेकिन सीबीएसई के अंदर ही कटवा दिया गया आज के टाइम 11th में। क्लियर बेटा। पहले इसको यूज किया था, लेकिन जो NEET और JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सारे चैप्टर्स पढ़ते हैं बेटा, तो उनको तो क्लियर होगा पूरा का पूरा, ठीक है। इसके न्यूमेरिकल्स भी बहुत बच्चों ने करे होंगे। क्लियर, जल्दी नोट करिए बेटा, ठीक है भाई, बढ़ते आगे देखिए। Work done on reversible process isothermal, isothermal, ठीक है, जहां टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, इसीलिए मैं बॉयल्स भी यूज कर रहा हूं इसके अंदर, क्योंकि भाई यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। <clears throat> एक ना बेटा आप लोगों ने ध्यान से सुनिएगा बेटा, ध्यान से बिल्कुल, ठीक है। PV is equal to nRT, ठीक है, PV is equal to nRT है, ठीक है। ये तो आइडियल गैस इक्वेशन है, ideal gas equation, ideal gas equation, ideal gas equation, ठीक है बेटा। देखिए यहां पे, और इससे पहले जो आपने वर्क डन पढ़ा है, वर्क डन किस पे, irreversible process पे, तो वो वर्क क्या था बेटा, delta is equal to minus P external delta V। Clear है बेटा, डेल्टा we. और यहां पे मैं मान के चलता हूं कि ये जो प्रेशर देख रहा हूं मैं, उसको मैं पी एक्सटर्नल ही मान लेता हूं। क्या मान लेता हूं, पी एक्सटर्नल। अगर मैं इसको पी एक्सटर्नल मान लूं बेटा, तो देखिए इसको अगर मैं पी एक्सटर्नल मान लूं तो पी एक्सटर्नल की पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, P external is equal to N upon R upon delta V, ये वाली वैल्यू। अब ये जो पी एक्सटर्नल की P external की वैल्यू है वो मैं यहां डाल दूंगा, जो कि क्या है, N R T upon delta V। Clear बेटा, ध्यान से देखिए बेटा, minus N R T delta V upon V। Clear बेटा। अब यहां पे आप देखेंगे, मैं यहां पे कर दूंगा इंटीग्रेशन, क्या कर दूंगा, इंटीग्रेशन कर दूंगा। क्या करूंगा बेटा जी, इंटीग्रेशन। क्या करूंगा, ध्यान से देखिए, इंटीग्रेशन करूंगा बेटा, इंटीग्रेशन करता हूं मैं।
देखिए यहां पे इंटीग्रेशन करूंगा तो लिमिट्स लेके करूंगा। ये है आपका डेल्टा, ये 0 से W जाएगा, ये हो जाएगा। इसमें चेंज क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पे चेंज हो रहा है आपका बस वॉल्यूम, मतलब N और R और T क्या है यहाँ पे कांस्टेंट। आपको पता है कि भाई R जो है वो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू 8.314 होती है, और T होता है आपका टेम्परेचर। क्लियर है बेटा? और N number of moles भी हमेशा कांस्टेंट ही रहेंगे आपके। तो चेंज हो रहा है वॉल्यूम, यहाँ पे क्या हो रहा है वॉल्यूम, ठीक है। तो जो भी चेंज हो रहा है उसको अंदर रखेंगे इंटीग्रेशन के और बाकी वाली सारी चीजों को बाहर दे देंगे। तो minus nRT delta V upon V, clear है। और ये की लिमिट होगी V1 से V2 तक। नोट कर लीजिए बेटा जल्दी इसको, ठीक है। अब देखिए इसको लेते हैं, इंटीग्रेशन कर देते हैं, तो ये हो जाएगा आपका W 0 से लेके W तक is equal to minus nRT delta V upon V का इंटीग्रेशन होता है natural log V, natural log V, V1 से V2 तक। क्लियर है बेटा? अब ये हो जाएगा आपका, सबने बेटा सबने फिजिक्स के अंदर डेरिवेशन पक्का करी होगी तो ये सब समझ आ रहा होगा बेटा सबको, ठीक है ना। ऐसे हो जाएगा माइनस nRT, ठीक है, यहां ले लेते हैं इसको ln V2 minus ln V1, ठीक है। अब यहां पे मैं लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई कर दूंगा, log A minus log B, तो वो डिवाइड में हो जाता है बेटा जी। ये हो जाएगा पूरा W is equal to minus nRT ln V2 upon V1। Clear है बेटा जी? क्लियर? ओके। <clears throat> अब क्या करता हूं, ध्यान से देखिएगा, इस माइनस को, इस माइनस साइन को अगर अंदर भेजूंगा मैं तो ये जो V1 नीचे है वो ऊपर आ जाएगा और V2 नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका nRT ln V1 upon V2। Clear है बेटा? इसके बाद ये ln जो होता है वो नेचुरल लॉग, नेचुरल लॉग का अगर मैं लॉग में चेंज करता हूं ना तो एक कांस्टेंट को मल्टीप्लाई करता हूं, वो होता है 2.303। तो ये हो जाएगा work is equal to 2.303 nRT, ठीक है, log V1 upon V2, log V1 upon V2। ये क्लियर है बेटा? तो इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद देखिए बेटा, इसके बाद थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इसके बाद मैं आप बॉयल्स लॉ अप्लाई कर देता हूं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं बॉयल्स लॉ को अप्लाई कर देता हूं। देखिए यहां से according to the Boyle's law, सबने देखा अभी थोड़ी देर पहले, according to the Boyle's law, Boyle's law क्या कहता है बेटा, P1 V1 is equal to P2 V2। अब मैं यहां से V1 upon V2 का रेशियो बनाता हूं, तो V1 upon V2 is equal to P2 upon P1।
ठीक है, मतलब V1 upon V2 है तो उसकी जगह मैं क्या डाल सकता हूं, P2 upon P1। क्या डाल सकता हूं, P2 upon P1। इसको नोट कर लीजिए बेटा, जल्दी फास्ट, जल्दी नोट कर लीजिए बेटा इसको। तो दोनों के रेस्पेक्ट में चल रही हैं चीजें, बस यहाँ पे टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कांस्टेंट, are और एन तो कांस्टेंट रहेगा ही बेटा जी। जल्दी करिए, फास्ट फास्ट फास्ट, क्लियर। चलिए देखिए, देखिए जो बन जाएगा, आप ये आपने देखा कि V1 upon V2 is equal to P2 upon P1 है, क्या है ये है, क्लियर है। और जो आपकी अभी इक्वेशन जो ड्राइव हुई है वो है वर्क is equal to आपका 2.303 nRT log V1 upon V2, ठीक है। अब इसको मैं चेंज कर दूंगा इससे, तो ये मेरा हो जाएगा वर्क की टर्म्स में 2.303 nRT log P2 upon P1, P2 upon P1, ठीक है। तो जब प्रेशर का यूज हो तो ये वाला, जब वॉल्यूम का यूज हो तो ये वाला। अभी दोनों तरीके से न्यूमेरिकल आपको मैं करके दिखा देता हूं। क्लियर है बेटा? जल्दी से नोट कर लीजिए इसको, फास्ट, जल्दी, फास्ट फास्ट फास्ट, बढ़ते आगे। आर की वैल्यू को याद रखिएगा बेटा, आर की वैल्यू, are क्या होता है, universal gas constant, universal gas constant, universal gas constant 8.314 value है इसकी, जूल कैल्विन इनवर्स और मोल इनवर्स में। क्लियर है? जूल कैल्विन इनवर्स और मोल इनवर्स के वैल्यू है इसकी। क्लियर है? जल्दी नोट करिए बेटा, फास्ट। चलिए बढ़ते आगे। देखिए क्वेश्चन है एक प्यारा सा आपके पास। क्वेश्चन क्या रखा है कि 3 मोल आपको आइडियल गैस दे रखे हैं, 3 moles of ideal gas. तो यहां सॉल्यूशन स्टार्ट करता हूं, पहले गिवन चीजें लिख लेता हूं। एन की वैल्यू 3 मोल्स है, एन की वैल्यू 3 मोल्स है, ठीक है। आर एक्सपेंडेड आइसोथर्मली, मतलब टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा, एंड रिवर्सिबली, मतलब आप समझ गए। देखिए वर्क में ना आपके रिवर्सिबल इरिवर्सिबल दोनों फॉर्मूले आपने ड्राइव कर रखे हैं, लेकिन कब आपको कौन सा यूज करना है वो आप देख लेंगे। क्लियर बेटा, ठीक है ना। ये 3 मोल्स हैं बेटा, ठीक है। 3 मोल्स किसके हैं, आइडियल गैस, और ये एक्सपेंड हो रहे हैं आइसोथर्मली एंड रिवर्सिबली, ठीक है, रिवर्सिबली। इसका वॉल्यूम जो है वो 10 मीटर क्यूब से चेंज होके 20 मीटर क्यूब जा रहा है, ठीक है। और यहां पे एक चीज याद रखिएगा, जो आपका वर्क है ना, वर्क की हमने दो रिलेशन पढ़ी है, रिवर्सिबली और इरिवर्सिबली। कब आपको कौन सा यूज करना है आप देख लीजिएगा। इसके अंदर रिवर्सिबल क्या रखा है, रिवर्सिबली रिएक्शन है, तो मतलब आप कौन सा यूज करेंगे अभी जो मैंने ड्राइव किया है। क्लियर बेटा, ठीक है। इसके अंदर एन की वैल्यू क्लियर है आपको, इनिशियल वॉल्यूम V1 दे रखा है आपको 10 m cube, V2 दे रखा है आपको 20 मीटर क्यूब, ठीक है। टेम्परेचर यहां दे रखा है आपका ये 300 केल्विन, 300 केल्विन, क्लियर है। आपको निकालना है वर्क डन, और किस पे निकालना है, इस पे और इस पे। क्लियर है बेटा, क्लियर ना, ओके। और आर की वैल्यू जैसे आपको पता ही है 8.314 यूज करनी है। क्लियर बेटा। तो जो फॉर्मूला है work is equal to 2.303 nRT log V1 upon V2 है, ठीक है, ओके। वर्क वैल्यूज डालता हूं, मल्टीप्लाई मैं अपने खुद के कैलकुलेटर से कर दूंगा बेटा जी। 8.314, टेम्परेचर is 300 kelvin, और ये हो जाएगा आपका log V1, V1 is 10 upon 20, ठीक है, ये कट गया। क्लियर बेटा। तो इसको अब मैं मल्टीप्लाई करता हूं, देखिए ध्यान से देखिए बेटा इसको। अब तो मल्टीप्लाई का ही रह गया और कुछ भी नहीं है इसके अंदर बेटा, और लॉग है, लॉग की तो आपको आता ही होगा निकालना, वैसे भी आपको लॉग की वैल्यूज गिवन दे रखी होंगी हमेशा, ठीक है ना बेटा जी, ठीक है। ये वैल्यू है 2.303 मल्टीप्लाई 3 इंटू 8.314 इंटू 300, तो ये आ जाएगा अभी 17232.4, ठीक है। फिर अब इसको कर देते हैं लॉग 1 माइनस लॉग 2, ठीक है जी, 17.232.4, लॉग 1 की वैल्यू 0 होती है माइनस लॉग 2 की 0.3010, तो इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा तो माइनस में आंसर आ जाएगा। तो माइनस में कितना आ रहा है बेटा जी, देख लीजिए, माइनस 0.3010 आंसर है बेटा आपका वर्क ये जूल्स, इतना वर्क है, इतना वर्क है। क्लियर बेटा। तो ये आपका वर्क डन निकल गया reversible process पे। क्लियर। इसको आप किलो जूल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको इसको किलो जूल में कन्वर्ट करना है बेटा, किलो जूल के अंदर, तो ये वैल्यू हो जाएगी वर्क माइनस ये जो KJ, kilo joule, kilo joule. Clear बेटा जी, इतनी वैल्यू हो जाएगी किलो जूल के अंदर। परफेक्ट है ना। अब यहां पे आप देख रहे हैं वर्क डन ना, वर्क भी दो तरीके से है। यहां पे वर्क जो आ रहा है वो नेगेटिव आ रहा है, मतलब वर्क किस पे हो रहा है, वर्क बाय the system हो रहा है। क्या हो रहा है, बाय, मतलब सिस्टम काम कर रहा है। अब सिस्टम, मैं अगर सपोज सिस्टम हूं, मैं काम करूंगा तो अब मेरे पे काम करने के बाद जो एनर्जी बचेगी वो पहले कंपैरिजन में कम बचेगी, मतलब वो नेगेटिव होगी। क्या होगी, नेगेटिव होगी। क्या होगी, negative. Clear. Work done by the system हमेशा क्या होता है, negative. Work done on the system हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। ठीक है। हीट अगर एब्जॉर्ब होती है तो हीट पॉजिटिव आती है, हीट अगर रिलीज होती है तो हीट नेगेटिव होती है। हीट मतलब हीट रिमूव हो रही है तो एक्सोथर्मिक, एब्जॉर्ब हो रही है तो एंडोथर्मिक रिएक्शन। क्लियर बेटा, इसको नोट कर लीजिए फास्ट। लास्ट क्वेश्चन है आपका इसके अंदर, ध्यान से देखिएगा, बहुत ईजी है, वो प्रेशर के टर्म्स में लेके आया हूं बेटा आपके लिए। क्लियर है बेटा, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है बेटा, यहाँ पे गिवन मास दे रखा है, गिवन मास 24 ग्राम है, ठीक है, और ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन O तो होगा नहीं बेटा, O2 ही होगा, ठीक है। ऑक्सीजन मतलब O2 है, O2, ठीक है। तो इसका मोलर मास O2 का क्या होता है, 32 ग्राम पर मोल। यहां से हम N निकाल लेते हैं, N क्या होगा यहाँ पे 24/32, मतलब 6/8 हो जाएगा, मतलब 3/4 हो जाएगा मोल्स की टर्म्स में। क्लियर है, ठीक है, <clears throat> okay, बाद में देख लेंगे कितना हो रहा है वो, ठीक है। और ये एक्सपेंड हुआ आइसोथर्मली एंड रिवर्सिबली, आप समझ गए, टेम्परेचर कांस्टेंट है और ये रिवर्सिबली का कौन सा फॉर्मूला लगना है आपको। फ्रॉम प्रेशर दे रखा है पास्कल का बेटा, तो P1 दे रखा है आपको 1.6 इंटू 10 की पावर 5 पास्कल PA। फिर P2 कितना है 100, और ये किलो पास्कल में है, तो किलो पास्कल को मैं 10 की पावर 3 में डाल देता हूं, 10 की पावर 3, ये हो गया PA, ये भी PA हो गया, क्लियर है। और ये जो चल रहा है बेटा टेम्परेचर आपका है 298 केल्विन, ठीक है, और R की वैल्यू भी लिख देते हैं 8.314 है, ठीक है, जूल के अंदर ही, ठीक है। आपको निकालना है यहाँ पे वर्क, तो देखिए फॉर्मूला यहाँ वर्क वाला, सॉरी प्रेशर वाला डालेंगे तो work is equal to 2.303 nRT log P2 upon P1, P2 upon P1, ठीक है। वैल्यूज डाली देखिए, 2.303 इंटू एन की वैल्यू कितनी है बेटा, 3/4 into 8.314 into what is T, 298 and log <clears throat> P2 upon P1, P2 upon P1, P2 की वैल्यू कितनी है बेटा, P2 की वैल्यू है आपकी ये वाली, तो इसको अगर मैं ऐसे लिख दूं बेटा 1 इंटू 10 की पावर 5 तो भी सही है, ये P है ना, ये भी ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। तो इसको लिख देता हूँ 1 इंटू 10 की पावर 5 और ये है 1.6 इंटू 10 की पावर 5, ठीक है, और ये पास्कल में है तो 10 की पावर 10 की पावर कट गया, ठीक है, तो ये 1 बचा। पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं प्यार से। वर्क अगर पॉजिटिव निकलेगा तो ऑन the system है और नेगेटिव निकलेगा तो बाय the system, clear, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 2.303 into 3 multiply 8.314 multiply 298 divide by 4। अभी इतने तक का आ गया, इतना, अभी लॉग का छेड़ा नहीं है मैंने, तो वर्क is equal to ये आ गया 79.4, क्लियर है। अब इसको तोड़ता हूँ, log 1 minus log 1.6, clear है, ठीक है। अब इसकी वैल्यू 79.4, ये हो जाएगा 1। इसकी लॉग को देख लेते हैं बेटा 1.6 में, लॉग 1.6 0.2041 ये। तो इसको वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देता हूँ इसके अंदर, सॉरी log 1 तो 0 होता है बेटा, 0 0 0, log 1 is 0, log 1 is 0, clear है। तो वैल्यू आ जाएगी फिर से माइनस में, वर्क आ जाए आपका फिर से माइनस में आ जाएगा, माइनस कितना होगा is equal to multiply 4279.4, this is joule, joule में है, ठीक है ना, जूल आ गया, बस खत्म। तो ये आपका फिर से बाय the system है, work done by the system, work done by the system है, क्योंकि क्या आ रहा है बेटा, नेगेटिव आ रहा है। तो ये आपका आंसर है बेटा जी, क्लियर। देखिए बेटा, thermodynamics पढ़ने का ना सबसे अच्छा उसूल यही है कि इसके अंदर ना बेसिकली फॉर्मुलेज बहुत सारे होंगे, कॉन्सेप्ट बहुत सारे होंगे, न्यूमेरिकल्स बहुत सारे होंगे। तो बेटर है एक ऐसी जगह पे इसको नोट कर लीजिए, इसके सारे फॉर्मूलाज, और चिपका दीजिए बेटा दीवार पे, जहाँ पे ना आपकी रेगुलर नज़रें जाती हों, ठीक है। नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होती है, एक्चुअल में होती है, जब हम पढ़ते तब भी होती थी, ठीक है। एक्चुअल में बहुत सारे फॉर्मुलेज है, क्लियर। अभी डेरिवेशंस भी काफ़ी सारी आएंगी, न्यूमेरिकल आपको देखो जो रिवाइज करता है बच्चा उसके लिए तो ठीक है, लेकिन जो रिवाइज नहीं करता ना उसको बहुत कंफ्यूजन होती है, भाई किस क्वेश्चन में क्या फॉर्मूला लगाना है मुझे पता ही नहीं चलता, ऐसा लगता है बच्चों को, ठीक है। तो बेटर यही सॉल्यूशन है कि आप ना इन फॉर्मुलेज को अगर आप रिवाइज करते हैं तो कोई परेशानी नहीं है बेटा, लेकिन अगर रिवाइज नहीं करते ना बेटा तब तो बहुत प्रॉब्लम होगी। तो बेटर सॉल्यूशन है सारे फॉर्मुलेज लिखते रहिएगा, क्लियर बेटा। चलिए तो बेटा ये आपका work done reversible process पर आइसोथर्मल रिएक्शन में था, क्लियर। कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर बेटा।